ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये सादुलपुर तहसील के गांव भठोड की हैं। जी हाँ, बिजली विभाग की उदासीनता आप देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर देखिए एक जर्जर हालात में है वो बिजली का खंबा है। और ग्रामीणों ने बताया कि ये खंबा काफ़ी महीनों से इसी तरीके से यहाँ पर लगा हुआ है जो आम रास्ते के ऊपर है। हादसों को निमंत्रण देता है खंबा, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। लेकिन बार-बार बिजली विभाग के अधिकारियों को और कर्मचारियों को सूचना देने के बाद भी इसको दोबारा दूसरा खंबा इसकी जगह नहीं लगाया गया। लोग यहाँ पर गुस्साए थे, ग्रामीण गुस्साए थे, आक्रोश था उनके अंदर। बार-बार इसकी सूचना भी दी गई है लेकिन किसी प्रकार की कार्रवाई इसके ऊपर नहीं हुई है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि ये खंबा कभी भी गिर सकता है। इसके जो अंदर के वायर हैं वो किस प्रकार निकले हुए हैं, जर्जर हालात में है। अगर थोड़ा बहुत भी हवा का झोंका यहाँ से आता है तो ये खंबा धराशायी हो जाएगा और इस सड़क पर गिर जाएगा। ये मुख्य रास्ते पर है, आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आबादी क्षेत्र है, कभी भी ये खंबा गिर सकता है। ग्रामीणों ने हमें बताया कि जल्द ही इस पर कार्रवाई नहीं हुई, इसको बदला नहीं गया तो इससे होने वाले नुकसान का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ विद्युत विभाग होगा।
सूचना तो लगभग दो बार दो बार दे चुके और यहाँ पर्सनली I N साहब से भी मिल लिया, तीन चार बार कह चुके मतलब नॉर्मल तरीके से भाई खंभो चेंज करो और अभी तक तो चेंज करो को नहीं है। और गाँव का तो एक बार पीछे दो ट्रांसफार्मर के चेंज होने का टाइम भी गया, जब बोले कि चेंज करांगा, लेकिन अभी तक कोई रिस्पॉन्स को नहीं बनो।
ठीक है।
हाँ एंगल अलावा एक परली साइड जो था वायरिंग है वायरिंग इतनी नीची है का आम आदमी भी मतलब भी हाथ लगा सके। हाथ लगाने हो तो बेंच का भी एक पोल की जरूरत है, वो वो, वो पोल लगा रहा का कोई भी साधन को एक्सीडेंट हो अगर ऊपर टच होगो तो उसे जान की हानि हो उसका भी।
आप देख सकते हैं बार बार विद्युत विभाग को अवगत कराने के बाद भी ग्रामीण किस प्रकार से बता रहे हैं कि कई बार इसकी सूचना है वो अधिकारी और कर्मचारियों को दे दी गई है, लेकिन अभी भी है काम नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं कनेक्शन है, मीटर है और यहाँ पर हालात है वो पोल की किस प्रकार की है, दयनीय हालात में पोल खड़ा हुआ है। जैसा कि आपको पता है अब पिछले दो तीन दिन से मौसम बदला है, बारिश का मौसम आप देख सकते हैं कभी भी हो सकती है और इसमें आ, करंट की है कहीं ना कहीं गुंजाइश भी लग रही है कि करंट है वो भी इस पोल के थ्रू जमीन तक पहुंच सकता है।
भाई साल दो होगी मेरे जन्म दो।
अच्छा,
दो चार तीन चार
और बिजली आना भी कह ली, रूरा जिद भी कह ली,
कोई कोई भाई जॉब करनी।
कोई जवाब तो दी कोनी।
जवाब कौन दे?
हम्म।
हाँ भाई साहब, ये Churu Jhalak वाले हमारे गांव भठोड में पहुंचे, इनका बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। भाई साहब नमस्कार, राम राम। ये जो हम हमारे गांव के मुख्य चौपाल में मेन रास्ता है ये गांव का, इसमें ये दो साल से खंबा क्षतिग्रस्त है। इसकी बार बार सूचना बिजली विभाग को दे चुके हैं, एप्लीकेशन तक दे चुके हैं, बार बार चक्कर काट चुके हैं। इससे कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। अगर इससे कोई हादसा हुआ, इसका जिम्मेदार बिजली विभाग होगा। और ये।
ग्रामीणों ने आप देख सकते हैं किस प्रकार से कहा है कि अगर ये पोल समय होते रहते हुए नहीं बदला गया तो इससे होने वाली हानि और नुकसान का जिम्मेदार है वो विद्युत विभाग होगा। आप सब तस्वीरों में देख सकते हैं कि हालात इस पोल की किस प्रकार की है, लेकिन बिजली विभाग की उदासीनता है वो कहीं कम नहीं हो रही। लोग हैं वो परेशान हैं, मुख्य रास्ते पर हैं, लोग इतने परेशान हैं कि इससे कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है, क्योंकि देख सकते हैं आप किस प्रकार की खंड खंडहर की हालात जिस प्रकार की इसकी बनी हुई है, ये पोल कभी भी गिर सकता है। आधे से ज़्यादा पोल की मैं बात करूं तो इसके तार हैं जो अंदर इसके सपोर्ट वायर होते हैं वो पूरे के पूरे निकले हुए हैं, जिस प्रकार के हालात आप देख रहे हैं, लेकिन बिजली विभाग का कोई भी कर्मचारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है।